मित्रों नमस्कार। legalawarenessprogramme। मित्रों, जीवन में जब कोई व्यक्ति संपत्ति बनाता है तो वो उसकी सुरक्षा के लिए अपने मकान, प्रॉपर्टी जो भी है, उसकी सुरक्षा के लिए मजबूत से मजबूत गेट लगवाता है, दरवाजे लगवाता है। ऐसा क्यों करता है? वो ऐसा इसलिए करता है कि जिन लोगों को वो पसंद नहीं करता है, जो अवांछित लोग हैं, जिनको वो नहीं चाहता है, वो उसके घर में ना घुसे। ये, ये अपनी प्रॉपर्टी की इस तरह से वो सुरक्षा करता है। लेकिन इसी तरह से वो अपने ये भी चाहता है कि वो उसकी मृत्यु के बाद जो उसकी प्रॉपर्टी है वो भी बिल्कुल सुरक्षित हाथों में रहे और ऐसे लोगों के पास ना जाए जिनको जीवन में उसने कभी पसंद नहीं किया, जिसको ब-, अपनी will में, Wasiyat में उन्होंने कुछ भी उसको नहीं दिया। तो इसकी सुरक्षा के लिए भी वो बहुत ही मजबूत, जितने भी उस सम-, उसके पास जानकारी है उसके हिसाब से उसका प्रयास करता है और, और ये कोशिश करता है कि उसकी मृत्यु के बाद उसकी प्रॉपर्टी सुरक्षित हाथों में सुरक्षित रूप से रहे। मैं ऐसी बात क्यों कर रहा हूँ? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये आज का जो विषय का मेरा है ये है Wasiyat पे। और मित्रों, ये भी एक विचित्र सी बात है कि मृत्यु के बाद संपत्ति में उन लोगों के द्वारा घुसने का प्रयास किया जाता है जिनको उस जो संपत्ति का मालिक था उसने जीवन में कभी नहीं चाहा। वो लोग तकनीकी, टेक्निकल कारणों से वो उस प्रॉपर्टी में घुसने की कोशिश करते हैं और उसकी जो द्वारा Wasiyat के द्वारा जो उसने सुरक्षा कवर पहनाया है उसको तोड़ करके, उसको मिस इंटरप्रिटेशन करके और टेक्निकल पॉइंट्स का यूज़ करके वो उस प्रॉपर्टी को हड़पने और उसको कब्जा करने की कोशिश करते हैं। तो ये तो सामान्य सी बात मैंने बताई, लेकिन मित्रों एक बात है, वो क्या कि लोग सामान्य रूप से क्या समझते हैं कि Wasiyat लिख दी और उसको रजिस्टर्ड करवा दिया। तो जब रजिस्टर्ड करवा दिया तो registration के बाद वो समझते हैं कि अब ये Wasiyat पूरी पुख्ता हो गई, मजबूत हो गई, अब इसमें जो लिखा है इसके अलावा कोई इस प्रॉपर्टी में हस्तक्षेप नहीं कर पाएगा। लेकिन यहाँ पर आज मैं बताने जा रहा हूँ कि ऐसा नहीं है। केवल registration मात्र से, केवल Wasiyat को, अपनी will को रजिस्टर्ड कर लेने मात्र से ये नहीं समझा जा सकता कि वो उनकी will पूरी तरह से मजबूत और वैलिड हो गई है। ये बड़ी बात आपको नई लग रही होगी, लेकिन ये बात नई अवश्य है। Hon'ble Supreme Court ने एक नया इंटरप्रिटेशन किया है। तो मित्रों, एक Supreme Court का ऑर्डर आया, judgement आया है 6 अक्टूबर 2023 को, और बहुत ही इम्पोर्टेंट है Will के संबंध में, Wasiyat के संबंध में, जिस पर मैं आज आपके बीच में चर्चा करूंगा।
और कोर्ट के ऑर्डर को भी लूँगा, उसको समझेंगे भी और साथ साथ वो क्या उसका इंटरप्रिटेशन हो रहा है Wasiyat के संबंध में मैं ये भी बताता चलूँगा। तो सबसे पहले तो ये ले लेते हैं कि मामला कौन सा है। मामला है Dhani Ram LRs and others versus Shiv Singh, civil appeal number 8172 of 2009। इसमें ऑर्डर आया 6 अक्टूबर 2023, अभी दो महीने पहले ये ऑर्डर आया है। तो अब इस ऑर्डर को हम समझेंगे तो इसकी कहानी को समझते हैं और कहानी के साथ साथ कानून को भी समझेंगे और मैं आपको बताता चलूँगा। तो सबसे पहले इसकी कहानी ये है कि एक व्यक्ति थे जिनका नाम था सोहन लाल और उनकी पत्नी, उनका नाम था लीला देवी। उनके कोई बच्चा नहीं था, उनकी कोई संतान नहीं थी। तो सोहन लाल ने एक Wasiyat करके अपनी वाइफ को अपनी प्रॉपर्टी सारी दे दी। तो इस तरह से जब सोहन लाल की मृत्यु हो गई तो उनकी वाइफ उस प्रॉपर्टी की ऑनर बन गई और वो मालिक के रूप में रहती रही। लेकिन संतान तो थी नहीं, तो उन्होंने भी एक Will करी उसके लिए। वो Will किसके पक्ष में करी? अपने भतीजे, मतलब जो वाइफ थी उनके भाई के लड़के के पक्ष में। 1987 में उनकी डेथ हुई, लेकिन उन्होंने जो Will करी, मैंने बताना था कि अपने भाई के लड़के के पक्ष में वो Will कर दी अपनी प्रॉपर्टी की। इस तरह से जब 87 में उनकी डेथ हुई तो उनके भतीजे जिसका नाम था धनी राम ने उस Will के आधार पर म्यूटेशन करवा लिया और प्रॉपर्टी उनके पास पहुंच गई और प्रॉपरली म्यूटेशन दाखिला खारिज भी हो गया। लेकिन जब ये बात दाखिला खारिज हो गया तो जो सोहन लाल जिनकी वो लीलावती लीलाबाई पत्नी थी, उनके भी भतीजे को पता चली कि ये तो प्रॉपर्टी वहाँ पहुँच गई है। तो इस पर उन्होंने ट्रायल कोर्ट में, लोअर कोर्ट में इस Will को चुनौती दे दी और उन्होंने कहा कि ये Will ठीक नहीं है। और क्यों नहीं है ठीक, ये बता दूं आपको। उन्होंने दो जो ग्राउंड लिए उस पर उन्होंने कहा जो विटनेस हैं इसके वो प्रॉपर नहीं है और उन बिना प्रॉपर विटनेस के ये Will ठीक नहीं है। बेशक, लेकिन क्या था कि वो Will रजिस्टर्ड थी, लीलाबाई की वो रजिस्टर्ड Will थी। तो अब मामला जब ट्रायल कोर्ट में पहुंचा तो ट्रायल कोर्ट ने कहा नहीं नहीं, Will तो रजिस्टर्ड बेशक है, लेकिन जो इसके लीगल नॉर्म्स हैं जो होने चाहिए वो नहीं है। और जो इसके विटनेसेस हैं उन वो विटनेस में क्या कमी थी? एक विटनेस ने तो कह दिया टोटल होस्टाइल हो गया पूरी पूरी तरह से, और जो दूसरा था उसने कहा कि मैंने साइन तो किए हैं लेकिन वो मैंने साइन किसी और वजह से किए थे, मुझे ये नहीं पता था कि ये इस तरह से इस रूप में मुझसे साइन कराए जा रहे हैं। इस तरह से दोनों विटनेस डिस्टर्ब हो गए। तो दोनों विटनेस के डिस्टर्ब हो जाने मात्र से कोर्ट के सामने, ट्रायल कोर्ट के सामने ये बात आई कि Will तो रजिस्टर्ड है तो क्या फ़र्क पड़ता है। तो कोर्ट ने कहा नहीं, क्योंकि विटनेस डिस्टर्ब हैं इसलिए इसके रजिस्टर्ड होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और उन्होंने उस विल को खारिज कर दिया और ये ऑर्डर किया कि जो म्यूटेशन हुआ है उसको रद्द कर दिया जाए और इस पर कब्जा जो है वो जो सोहनलाल, जो लीलाबाई के हस्बैंड के भतीजे। अब एक छोटी सी बात मैं आपको समय एक मिनट का ले रहा हूँ कि उनका बीच में कहाँ से दखल हो गया। तो देखिए, क्योंकि इस मामले में क्लास वन हायर्स की जो लिस्ट है चार लोगों की, जिसमें पुत्र, पुत्री, पत्नी और माता, ये लोग चार आते हैं, तो ये चारों तो थे ही नहीं, तो अब कहाँ जाएगी? तो सेकंड लिस्ट में जाएंगी। सेकंड लिस्ट जो है उसमें भाई बहन आते हैं, तो भाई भी पुराने हो गए, तो भाई भी नहीं थे, लेकिन उनके बच्चे भतीजा था, तो इसलिए इस ग्राउंड से उन्होंने इसमें दखल दिया। तो फर्स्ट कोर्ट जो था, ट्रायल कोर्ट ने ये कहा कि नहीं, विल के आधार पर ये जो विल है ये नहीं मानी जाएगी, म्यूटेशन रद्द कर दिया गया। और शिव सिंह जिनका नाम था, सोहनलाल के जो भतीजे थे, उनके हक में ऑर्डर कर दिया। तो इस तरह से ये मैटर वहाँ पर जो विल के आधार पर म्यूटेशन हुआ था वो सब रद्द हो गया। तो जब रद्द हो गया तो जो वाइफ थी लीलाबाई के भतीजे जो धनीराम थे, धनीराम इस ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को लेकर के चुनौती देते हुए, इसको चैलेंज करते हुए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पहुंच गए। तो ये मामला है सो, सोलन का, ये मामला मित्रों सोलन हिमाचल प्रदेश का है ये। और अब उसमें हुआ क्या, ये मामला पहुंच गया डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पे, डिस्ट्रिक्ट जज के यहाँ और अपील में। तो ये अपील डिसाइड कब हुई? 1998, उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये डिसाइड हुई। और इसमें क्या कहा, अपीलेट कोर्ट ने जो ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर था उसको उलट दिया और उलट करके क्या कहा, चेंज करके क्या कहा कि नहीं नहीं, जब जो विल है वो रजिस्टर्ड विल है तो फिर बाकी कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, और क्योंकि विल रजिस्टर्ड है तो विल मानी जाएगी। तो फिर से उसके म्यूटेशन जो का जो रद्द हो गया था ऑर्डर वो एक्टिव हो गया और अब धनीराम के पक्ष में हो गया। तो जब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से धनीराम के पक्ष में ये बात हो गई तो उन्होंने जो इनके भतीजे थे शिव सिंह, जिनके हक में ट्रायल कोर्ट ने ऑर्डर किया था, वो हाई कोर्ट इस मैटर को ले गए और हाई कोर्ट में डिटेल से सुना गया और 2009 में ये मैटर डिसाइड हुआ। और 2009 में डिसाइड क्या हुआ, हाई कोर्ट ने कहा नहीं नहीं, ये जो ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर है वही सही है, और क्योंकि केवल विल के रजिस्टर्ड हो जाने से ये सही नहीं माना जा सकता, क्योंकि उसकी जो मेन रिक्वायरमेंट है वो विटनेसेस हैं वो ठीक नहीं है, इसलिए ये नहीं माना जाएगा। अब हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया वो तो ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर को सही बता दिया, तो फिर धनीराम को हाई कोर्ट के ऑर्डर को चैलेंज करने के लिए Supreme Court जाना पड़ा। इस तरह से ये मामला Supreme Court में आ गया 2009 में।
और Supreme Court के द्वारा ये मामला तय हुआ, फाइनली डिसाइड हुआ 6 अक्टूबर 2023 को। मित्रों, बड़ा ही इंपॉर्टेंट ऑर्डर अब आ रहा है Supreme Court का। तो देखिए, Supreme Court ने जो बात कही तो वो मैं एक लाइन जो मेन है वो पढ़ के सुनाता हूँ। A will can not be presumed to be valid merely because it is registered. केवल will रजिस्टर्ड है इसलिए इसको वैलिड नहीं प्रिज्यूम किया जा सकता, इसको वैलिड नहीं कहा जा सकता। सबसे पहली बात तो, तो फिर क्या होना चाहिए, क्या कमी रही, अब हम इसमें आगे चलते हैं। तो Supreme Court ने क्या कहा कि अपने ऑर्डर में एक तो डिस्कस किया section 63 of Indian Succession Act 1925 को, और इसका हवाला लिया कि इसका रेफरेंस होना चाहिए, और दूसरा लिया Indian Evidence Act 1872 की section 68 और 71 को। इसकी वजह से उन्होंने कहा कि नहीं, will जो है वो Wasiyat रजिस्टर्ड बेशक है, लेकिन इसको मान्यता नहीं दी जा सकती, क्योंकि जो Indian Succession Act की section 63 तिरसठ है उसका पूरी तरह से पालन नहीं किया गया। तो अब हमें ये समझना पड़ेगा कि 63 है क्या। तो 63 कहती है कि will में ये, ये Wasiyat के लिए है, स्पेशल Indian Succession Act की section 63। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि will कम से कम दो गवाहों के द्वारा प्रमाणित होनी चाहिए, कम से कम दो विटनेसेस के द्वारा होनी चाहिए, और इसको एक विटनेस कम से कम उसमें से ये प्रमाणित करे कि वसीयतकर्ता ने मेरे सामने हस्ताक्षर किए हैं। पहली स्थिति कि वो ये प्रमाणित कर दे कि वसीयतकर्ता जो टेस्टेटर है उसने मेरे सामने साइन किए हैं। अब दो हैं तो एक ने तो कर दिया और एक अगले दिन करता है, तो उसके साथ वो कैसे करेगा? वो ये लिख के प्रमाणित करे कि इन्होंने वसीयत करने कर्ता ने बताया कि ये मेरे सिग्नेचर हैं और इस, इस पहले वाले गवाह के सामने उन्होंने ये की है। ये सब लिखते हुए अगर जो उसका गवाह हैं दोनों वो अपने साइन करेंगे और इस तब जा कर के section तिरसठ की पूर्ति हो जाएगी। तो इस मामले को भी साथ साथ लेते चलते हैं। इस मामले में दोनों गवाह बिदक गए थे और उनके द्वारा ऐसा नहीं कहा गया। तो Supreme Court ने कहा इस तरह से Indian Succession Act के section 63 तिरसठ का की पालना नहीं हो पाई। अब उन्होंने कहा क्या कि Indian Evidence Act के section 68 और 71 का हवाला लिया। तो 68 क्या कहती है? 68 ये कहती है कि अगर कहीं पर भी किसी भी विधिक व्यवस्था में कोई डॉक्यूमेंट का अटेस्ट होना अनिवार्य बताया गया है, जैसे कि will में ये कहा गया है कि दो गवाहों के द्वारा उसको प्रमाणित किया जाएगा, अटेस्ट किया जाएगा। तो section 68 of Indian evidence act कहती है कि अगर किसी भी कानून के तहत किसी भी डॉक्यूमेंट को अटेस्ट होना बताया गया है कि अटेस्ट होना अनिवार्य है, तो इसका मतलब ये है कि वो तभी एविडेंस के रूप में मान्य होगा जब कम से कम एक विटनेस उन दो गवाहों में से एक को डॉक्यूमेंट को आकर के प्रमाणित करे कि हाँ ये डॉक्यूमेंट मेरे सामने, मेरे इन्होंने हस्ताक्षर मेरे सामने किए हैं। तो इस मामले में भी अब इस केस में क्या हुआ, पाया गया कि नहीं, इसमें 68 का भी पालना नहीं की गई। इसके अलावा एक बात, एक section 71 का भी रेफरेंस लिया गया। तो 71 क्या कहती है? 71 ये कहती है कि बाय the वे अगर ऐसी घटना है कि जिसमें वो जो दोनों गवाह हैं वो पुराने हो गए, घटना पुरानी हो चुकी है, Wasiyat बने हुए काफ़ी समय हो चुका है, या कोई बीमारी हो गई, कोई हादसा हो गया, इसकी वजह से वो भूल गए हैं, उनको पहचान नहीं पा रहे हैं, अगर वो ऐसी स्थिति बन जाती है कि दोनों में से कोई भी प्रमाणित नहीं करने की स्थिति में है, तब क्या किया जाएगा? तब बिल्कुल दूसरे एविडेंस से प्रमाणित किया जाना चाहिए। जैसे कि दोनों इसमें गवाह डिस्टर्ब हो गए थे, दोनों विटनेस डिस्टर्ब हो गए थे, तो will तो रजिस्टर्ड थी, तो registration अथॉरिटी, उनके ऑफिस, उनका क्लर्क जिसके सामने उन्होंने साइन किए थे, उनकी गवाही होती, वो भी कुछ नहीं था। तो इस तरह से 71 में ये कहा गया कि अगर दोनों गवाह नहीं भी हों तो फिर एक्स्ट्रा एविडेंस से भी उसको प्रमाणित किया जा सकता है, वो भी नहीं किया गया। तो Supreme Court ने कहा कि जब Succession Act के section 63 की पालना नहीं हुई, Evidence Act की 68 की पालना नहीं हुई, 71 की पालना नहीं हुई, तो केवल will के रजिस्टर्ड कर देने मात्र से इसको मानता, इसको वैलिड नहीं माना जाएगा। मित्रों, बड़ा ही इंपॉर्टेंट बात हो गई। और जनरली होता क्या है कि सब लोग अपने हिसाब से बिल बना करके और बिल को रजिस्टर्ड करवा लेते हैं और समझ बैठते हैं कि बिल तो हमारी रजिस्टर्ड है। लेकिन जिन लोगों को उस बिल में प्रॉपर्टी नहीं मिलती है, जिनको निकाल दिया जाता है, वो दुश्मन की तरह से काम करके और ये टेक्निकल पॉइंट्स को लेकर के उस बिल को चैलेंज कर देते हैं और नतीजा क्या होता है कि वो जो सुरक्षा कवच पहनाया गया था वो भेद दिया जाता है और जिनको मिलना चाहिए था वो बेचारे देखते रह जाते हैं। अब हम ये बात कहेंगे कि हमारे Wasiyat में के संबंध में हमने एक पहले वीडियो दिया है। उस वीडियो में मैंने डिटेल से हर बात को बताया है कि Wasiyat बनाते समय किन किन पॉइंट्स पर हमको ध्यान देना है। इस वीडियो का लिंक मैं इस आज के इसमें डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप एक बार उसको ज़रूर देख लें और उसको देखने से आपको पूरी डिटेल जानकारी मिल जाएगी। लेकिन इन शॉर्ट जो है उसमें जो मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं कि इन पॉइंट्स को Wasiyat बनाते समय इन पॉइंट्स को कवर करना बहुत ज़रूरी है। तो पॉइंट्स मैं यहाँ पे भी बता देता हूँ। पहला पॉइंट है डिटेल Introduction of testator, जो Wasiyat करने वाला है उसका डिटेल Introduction आएगा। फिर दूसरा आएगा testator should be a sound mind, ये प्रमाणित होना चाहिए, ये भी प्रमाणित उसमें किया जाएगा एक लाइन में। तीसरा डिटेल्स ऑफ प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी की पूरी डिटेल उसमें आएगी। फिर उसके बाद आएगा detail of first class heir, कि उसके उत्तराधिकारी फर्स्ट क्लास हायर की कौन-कौन लोग हैं, चाहे देना चाहें या ना देना चाहें, लेकिन लिस्ट पूरी आनी चाहिए कि इन चारों में कौन पुत्र हैं, पुत्रियां कौन है, पत्नी का क्या नाम है, माता का क्या नाम है। और उसके बाद नंबर पाँच पर name of those persons who have not been allotted any portion in property, फिर उन लोगों का नाम आएगा जिनको उसकी प्रॉपर्टी से बेदखल कर दे, उनको, उनको प्रॉपर्टी नहीं दी गई है, हैं तो बेशक क्लास वन के, लेकिन उनको प्रॉपर्टी नहीं दी, दी जा रही है, उन सब का भी नाम खोल दिया जाएगा। उसके बाद आएगा name of those persons who have been allotted portion in property, फिर उन लोगों का नाम आएगा जिनको हिस्सा दिया जा रहा है। फिर नेक्स्ट आएगा appointment of executor by the testator, एक उसकी जो Wasiyat की जाएगी उसको एग्जीक्यूशन के लिए एक आदमी को अपॉइंट किया जाएगा, उसका नाम डिटेल सब आएगी। फिर आएगा कि condition if any with regard to property, उसमें अगर उस प्रॉपर्टी के संबंध में कुछ कंडीशंस लगाई जाती हैं, जैसे कि किसको देना है और कितने दिन कितने यूज़ करना है, केवल sale का राइट नहीं है, इस तरह की जो भी कंडीशन है वो इसमें मेंशन की जाएंगी। उसके बाद हस्ताक्षर होंगे और उसके बाद विटनेसेस के हस्ताक्षर होंगे और विटनेस उसको प्रमाणित करेंगे कि इन्होंने इस तारीख को इतने बजे मेरे सामने हस्ताक्षर किए। ये सारे पॉइंट्स और इन पॉइंट का डिटेल डिस्क्रिप्शन आपको डिटेल में तफसील से मैंने इनको बताया कि इस पॉइंट में क्या-क्या लिखा जाना है। इसके लिए आप जो लिंक मैंने बताया कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है मेरे पुराने वीडियो को, उसको भी देखने का कष्ट करें, उससे आपकी सारी बात क्लियर हो जाएगी। मित्रों, जो मैंने पॉइंट बताए, इन पॉइंट्स को अगर तैयार करके इन पॉइंट्स के अंतर्गत सारी बातों को ला करके और दो विटनेस के प्रॉपर सिग्नेचर, और विटनेस कैसे होने चाहिए, विटनेस ऐसे होने चाहिए जिसमें कि हम उम्मीद करें कि अगर ज़रूरत पड़े तो मौके पर खड़े हों और अपनी बात को कह सकें। तो ऐसे विटनेसेस के साइन करके और उनके प्रॉपर साइन बना करके आधार कार्ड और उस वही वाले साइन होने चाहिए जो कि सरकारी रूप से साइन है, साइन किसी भी तरह से भिन्न नहीं होने चाहिए, और फिर Wasiyat को रजिस्टर्ड करा लिया जाए। तो मित्रों, आज के ये जो मैंने Supreme Court का जो आज मैं ऑर्डर लेके आया, इसने बहुत एक आंख खोलने वाला काम किया कि लोग ये समझ लेते हैं कि Wasiyat जो है वो रजिस्टर्ड है तो तो बेफिक्र हो जाते हैं, लेकिन केवल रजिस्टर्ड करने मात्र से Wasiyat वैलिड नहीं हो सकती, क्योंकि अगर उसमें जो मैंने ये पॉइंट्स बनाए हैं, इन पॉइंट्स के आधार पर अगर डिटेल से, जो कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने अपनी judgement में कहा कि Indian Evidence Act की Section 68 और 71 के अनुसार और Succession Act की Section 63 के अनुसार जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनका पूरा होना बहुत ज़रूरी है, और अगर वो पूरी हैं तभी वैलिड को, वो बिल को वैलिड माना जाएगा। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये मेरा वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। मित्रों, आपसे निवेदन करना चाह रहा हूँ कि इस वीडियो को आप और लोगों को भी भेजें, उनको भी चर्चा करें और उनको बताएं कि इस तरह की जो जागरूकता, जो हमारा जो अवेयरनेस प्रोग्राम है उसके तहत वो उसका फ़ायदा और लोग भी ले सकें। नमस्कार।